गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन आज हम लोग हिंदी रीडर से लेसन फाइव पार्ट पेड़ को पढ़ेंगे। पेड़ सब लोग देखे हैं, जानते हैं ना? पेड़ मीन्स वृक्ष। वृक्ष हमारे क्या होते हैं? सच्चे जीवन साथी होते हैं। यानी वृक्ष हमारा कभी भी कोई नुकसान नहीं करते हैं, बल्कि हमको क्या करते हैं? बहुत सारे फ़ायदे देते हैं। वृक्षों से ही हमें फल, फूल, लकड़ी, मसाले, अनाज सब कुछ प्राप्त होता है। हमें हरे वृक्ष नहीं काटना चाहिए, हमें ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाना चाहिए, जिससे हमको फल, फूल, लकड़ी, मसाले, अनाज आसानी से मिल सके। आप लोग के बुक्स, कॉपी, पेपर ये सब किससे बनते हैं? पेड़ों से बनते हैं। घर के खिड़की, दरवाजे पेड़ों की लकड़ियों से बनते हैं। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाना चाहिए। और आज आप लोग का जो लेसन है पेड़ के बारे में है कि पेड़ से हमें क्या-क्या फ़ायदा मिलता है, आज हम लोग उसको जानेंगे। ओके, आइए अब हम कविता को पढ़ते हैं। अगर पेड़ भी चलते होते, कितने मज़े हमारे होते। बांध तने में उसके रस्सी, चाहे जहाँ कहीं ले जाते। जहाँ कहीं भी धूप सताती, उसके नीचे झट सुस्ताते। जहाँ कहीं वर्षा हो जाती, उसके नीचे हम छिप जाते। भूख सताती अगर अचानक, तोड़ मधुर फल उसके खाते। आती कीचड़ बाढ़ कहीं तो, झट उसके ऊपर चढ़ जाते। कठिन शब्द देखिए, रस्सी, धूप, वर्षा, कीचड़। ओके, पढ़ लिया सबने। इस लेसन को किसने लिखा है? दिविक रमेश। उस कवि का नाम है दिविक रमेश। अब हम इसके अर्थ को देखेंगे। अगर पेड़ भी चलते होते हैं, कल्पना है बच्चों की कि अगर पेड़ चलते होते तो कितने मज़े हमारे होते, तो हमें कितना आनंद मिलता। बात तने में उसके रस्सी, किसके तने में? पेड़ के तने में रस्सी बांध करके चाहे जहाँ कहीं ले जाते, जहाँ कहीं भी हम जाते पेड़ के तने में भी रस्सी बांध करके हम उसको अपने साथ ले जाते। जहाँ कहीं भी धूप सताती, उसके नीचे झट सुस्ताते। सताती मीन्स कष्ट देना और सुस्ताते मीन्स आराम करना। यानी जहाँ कहीं भी धूप सताती, जब हमें धूप कष्ट देती, हमें तेज़ धूप लगती, जहाँ उसके नीचे झट सुस्ताते तो हम उसके नीचे आराम करते। किसके नीचे? पेड़ के नीचे, क्योंकि पेड़ के हम तने में रस्सी बांध के अपने साथ उस ले जा रहे हैं। जहाँ कहीं वर्षा हो जाती, उसके नीचे हम छिप जाते। अगर वर्षा होती मीन्स बारिश हो जाती तो हम क्या करते? पेड़ के नीचे छिप जाते।
भूख सताती अगर अचानक, और अगर हमको अचानक सडनली भूख लगती तो हम क्या करते? तोड़ मधुर फल उसके खाते। मधुर मीन्स मीठा, तो पेड़ के हम मीठे फल को तोड़ करके तुरंत खा लेते। आती कीचड़ बाढ़ कहीं तो, अगर चलते समय कहीं कीचड़ मिल जाता या कहीं बाढ़ मीन्स ज़्यादा पानी होता तो हम क्या करते? झट उसके ऊपर चढ़ जाते। तो हम क्या करते? पेड़ के ऊपर चढ़ जाते। यानी अगर पेड़ चलता होता तो बच्चों के कितने फायदे होते। यह इस लेसन में बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया है। पेड़ से हमें क्या-क्या मिलता है? फल, फूल, लकड़ी, मसाले, अनाज, ऑक्सीजन और वर्षा से हमें बचाता है, धूप से बचाता है। इसलिए सभी को वृक्ष लगाना चाहिए। और इस पाठ से आपको क्या शिक्षा मिलती है? वृक्ष हमारे सच्चे मित्र हैं, हमें अधिक से अधिक वृक्ष लगाना चाहिए। ओके, तो अभी सब लोग अपने अपने घरों पे एक एक वृक्ष लगाएंगे, ठीक है, और उसकी सेवा करेंगे। केवल ये नहीं कि वृक्ष को लगा दिया तो वो बड़ा होगा, फल देगा। वृक्ष लगाने के बाद हमें उसकी सेवा भी करनी पड़ती है, यानी उसको समय से पानी देना पड़ता है, तब वो हमें फल देता है। ठीक है, नेक्स्ट पेज देखिए, वर्ड मीनिंग। मजा, सुख, आनंद। सताती, कष्ट देना। सुस्ताते, आराम करना। मधुर, मीठा। ठीक है, वर्ड मीनिंग आप लोग लिख के याद करेंगे। नेक्स्ट देखिए मौखिक question answer. Question number one है, वर्षा से बचने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए? वर्षा से बचने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए? रेनकोट, छाता आदि का प्रयोग करना चाहिए। धूप से बचने के लिए हम क्या-क्या करते हैं? धूप से बचने के लिए हम क्या-क्या करते हैं? छाता लगाते हैं, पेड़ के नीचे छिप जाते हैं और घरों में रहते हैं। थर्ड क्वेश्चन, बाढ़ कब आती है? जब तेज बारिश होती है। कीचड़ में खिलने वाले फूल का नाम बताइए। कमल। ये आपके मैंने आंसर दिए हैं, आप इसको बुक में फिल करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए एक्सरसाइज, शुद्ध वाक्य को चुनकर लिखिए। यहाँ दिया पेड़ चलता है और सेकंड दिया है पेड़ चलती है, तो शुद्ध क्या होगा? पेड़ चलता है। सेकंड, धूप सताता है, धूप सताती है, तो करेक्ट वन क्या है? धूप सताती है। थर्ड, वर्षा होती है, वर्षा होता है, तो करेक्ट वन क्या है? वर्षा होती है। बाढ़ आती है, बाढ़ आता है, करेक्ट वन क्या हो जाएगा? बाढ़ आती है। नेक्स्ट देखिए, विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखिए। विपरीत मीन्स उल्टा, तो मधुर उल्टा क्या हो जाएगा? कटु। बांधना, खोलना, धूप, छांव, ऊपर नीचे, जाना आना, चढ़ना उतरना। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन आंसर। पेड़ के किस हिस्से में रस्सी बांधने की बात कही गई है? The answer is पेड़ के तने में रस्सी बांधने की बात कही गई है। सेकंड क्वेश्चन, पेड़ के नीचे हम कब सुस्ताते हैं?
धूप लगने पर हम पेड़ के नीचे सुस्ताते हैं। थर्ड क्वेश्चन, वर्षा होने पर हम क्या करते हैं? वर्षा होने पर हम पेड़ के नीचे छिप जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, भूख लगने पर हम क्या करते हैं? आंसर is, भूख लगने पर हम पेड़ के मीठे फल तोड़ कर खाते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, बाढ़ आने पर हम किसके ऊपर चढ़ जाते हैं? The answer is, बाढ़ आने पर हम पेड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं। यहाँ पे मैंने सभी क्वेश्चंस के आंसर लिख दिए हैं, आप यहाँ से देख करके अपनी सी डब्ल्यू कॉपी में लिख लेंगे और याद करेंगे, ठीक है। पोयम की भी आठ पंक्तियों को लिख करके याद करेंगे, उसके हार्ड वर्ड लिखेंगे, word meaning, exercise and all the question answer. Learn and write in copy. Okay, thank you class.